नमस्कार आप सब का स्वागत है टीवी सीरियल इफ आई आर से चर्चित हुई एक प्रेस कविता कौशे की आनी चंद्रमुखी चोटाला का कहना है कि पंजाबी में हिंदी फिल्मों से ज्यादा अच्छी कहानिया है इसलिए पंजाबी फिल्मों में आई हूँ राजस्थान की संस्कृती कैसे लगी इसको लेकर आपका क्या कहना है राजस्थान से मेरा गहरान आता है मेरे पिता अलवर जिले के मांडन गाउं के रहने वाले हैं अमारी अभी भी वहां हावेलिया हैं और मेरा भाई सहित कई रिष्टिदार वहां रहते हैं राजस्थान की खुश्बू मेरे खून में बसी हुई है हर्यानवी रोल से पंजाबी फिल्मों में आकर कैसा महसूस कर रही है पंजाबी फिल्मों में रोल कर अच्छा लग रहा है पहले भी कई पंजाबी फिल्मों के ओफर आए मैं इन फिल्मों में काम करना भी चाहती थी पर इफ आई आर सीरियल में व्यस्त होने के कारण यह संभव नहीं हो पाया कॉमेडी से उनकी दाल गली तो ऐसी गली की अब दाल मक्खनी बन गई और जब वेक बराता चलिया की कहानी सुनी तो तुरंत पंजाबी फिल्म के लिए हमी भर दी पंजाबी फिल्म में काम करने के लिए पंजाबी भी सीखी बेटी बचाओ अभियान को लेकर आपका क्या कहना है जिस देश में बेटियों और नारी को देवी के रूप में पूला लाता है वहां बेटी बच्चाओ के नारे लगाने की जरूरत पड़ रही है नारी का मांसिक बलपुरुष के मुकाबले कहीं ज्यादा है इश्वर ने नारी और पुरुष का बालेंस बनाया है जिसे बिगार ना नहीं चाहिए इसको लेकर सकारात्मा सोच की आवशकता है